भाइयों नमस्कार, आज मैं अपने खेत पर आया हुआ हूँ। ये हमारा पेड़ी का ganna है, अड़तीस का। भाइयों इसमें भी रोग आ गया था टॉप बोरर का। देखो सड़क पे से ऐसे नहीं लग रहा, साइड में से देख रहे हैं, लेकिन भीतरे से जाकर देखेंगे तो काफ़ी रोग आ गया था। इसमें मैंने स्प्रे करवा दिया है। इस टाइम तो रोग नहीं है खैर, लेकिन अब इसमें मैं टेबुकोनाजोल प्लस सल्फ़र जो हारू नाम से आती है वो एक किलो बिखरवाऊँगा खाद में मिलाकर, यूरिया में। पाँच किलो बीघे का खाद लूँगा और ये दवाई एक किलो fungicide एक एकड़ के लिए बहुत ही अच्छा है। भाइयों पाँच किलो से ज़्यादा एक बीघा में यूरिया ना मिलाएँ, वरना रोग ज़्यादा आ जाएँगे। ये टॉप बोरर और जितने भी रोग हैं सब ये यूरिया से ही ज़्यादा आ रहे हैं, इसलिए यूरिया की मात्रा कुछ कम रखें भाइयों। ये देखिए काफ़ी अच्छा ganna हो रहा है वैसे तो, लेकिन भीतरे से कई जगह रोग आ गया है, इसलिए मैंने इंसेक्टिसाइड का स्प्रे किया। वो मैंने आपको वीडियो में पहले भी दिखाया था कि कौन से इंसेक्टिसाइड का स्प्रे किया है। ये देखिए अब इसमें परसों को मैं यूरिया पाँच किलो यूरिया एक बीघे के लिए लूँगा और एक एकड़ के लिए एक किलो हारू fungicide यूरिया मिला कर बखेर दूँगा। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है। अगर स्प्रे करना चाहते हैं तो आधा किलो लेना पड़ेगा, 500 ग्राम हारू आपको, उसमें टेबुकोनाजोल प्लस सल्फ़र है। अगर यूरिया मिलाकर डालना चाहते हो तो ये पोका बोइंग के लिए इसमें एक किलो छः एक एकड़ के लिए डालना पड़ेगा। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। और भाइयों समय समय पर अपने खेत में जा कर देखते रहें और अंदर बढ़कर देखें कोई रोग तो नहीं आ रहा, और उसका तुरंत निदान करें अगर रोग है तो, और समय पर पानी देते रहें। अगर पानी नमी खेत में बनी रहेगी तो रोग काफ़ी कम आएँगे, इसलिए नमी बरकरार रखें अपने खेतों पर। ठीक है भाइयों, नमस्कार।